हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ज्योति और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ moxclav 625 mg tablet के बारे में। ये टेबलेट क्या है, ये किस काम आता है, इसको कैसे यूज़ किया जाता है, इसको यूज़ करने से क्या फ़ायदे मिलते हैं और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हैं और इसकी Price क्या है। तो अगर आप इन सभी जानकारियों को अच्छे से जानना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। moxclav 625 mg tablet एक antibiotic दवाई है जिसमें दो दवाइयाँ शामिल हैं, amoxycillin एंड क्लेविलेनिक एसिड। ये आपके बॉडी में इन्फेक्शन पैदा करने वाले bacteria को मारती है। Amoxycillin bacteria के ग्रोथ को रोकता है और क्लेविलेनिक एसिड bacteria की रेजिस्टेंस को रिड्यूस करता है। ये टेबलेट बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन के इलाज में यूज़ की जाती है, जैसे कि कान का इन्फेक्शन, लंग का इन्फेक्शन, urinary tract का इन्फेक्शन, skin का इन्फेक्शन, दांतों के इन्फेक्शन और हड्डियों के इन्फेक्शन में भी यूज़ की जाती है। तो अब बात करते हैं इसे किस तरह यूज़ करना चाहिए। इस टेबलेट को खाने के बाद यूज़ करने की सलाह दी जाती है, जिससे कि आपका पेट खराब नहीं होगा। लेकिन आपको यह टेबलेट अपने डॉक्टर के बताए के अनुसार यूज़ करनी चाहिए और डेली इसको एक ही टाइम पर यूज़ करना चाहिए। आपकी डोज आपका डॉक्टर आपके कंडीशन के हिसाब से डिसाइड करेंगे। अगर आप यह दवा यूज़ कर रहे हैं तो इसका पूरा कोर्स ख़त्म करें और बीच में इसे ना रोकें, क्योंकि अगर आप इसे बीच में लेना बंद कर देते हैं और इसका पूरा कोर्स ख़त्म नहीं करते हैं तो हो सकता है कि आपके सिम्टम्स ठीक ना हों और अगर वह ठीक हो भी जाए तो वापस भी आ सकते हैं। अगर बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की तो इससे आपको उल्टी हो सकती है और डायरिया भी हो सकता है, लेकिन ये साइड इफ़ेक्ट टाइम के साथ अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। लेकिन अगर ये साइड इफ़ेक्ट आपको परेशान करते हैं तो आप इसके बारे में डॉक्टर को ज़रूर बताएं। इस दवाई को लेने से पहले अगर आपको एलर्जिक बीमारी है या फिर अगर आप कोई और antibiotic ले रहे हैं या फिर आपको कोई किडनी या फिर लीवर की बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को उन सभी बीमारियों या फिर दवाइयों के बारे में बता देना चाहिए। अगर आप प्रेग्नेंट वुमेन हैं या फिर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं या फिर आप ब्रेस्ट फीडिंग करवाती हैं तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में भी ज़रूर बताना चाहिए। अगर बात करें इसके Price की तो यह टेन टेबलेट की एक स्ट्रिप आपको डेढ़ सौ रुपये के आसपास में मिल जाएगी। तो बस इतना ही। तो अगर आप लोग को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.